नमस्कार दोस्तों, JP Stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह dictation 80 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि सात मिनट तक बोला जाएगा। जनसत्ता से लिया गया है, दस सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन भी ऑन कर दें ताकि आपको डेली नए नए शब्दों की dictation और नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। रेडी स्टार्ट। दो हजार रुपये के नोट बंद करने की घोषणा के साथ ही कुछ लोगों में हड़बड़ी और चिंता नजर आने लगी, इसलिए कि लोगों के मन से अभी पिछली नोटबंदी की स्मृतियां मिटी नहीं थी। तरह तरह के कयास लगाए जाने लगे। ऐसे वातावरण में अफवाहों का दौर भी चलता ही है, इसलिए नोट बदलवाने में आने वाली परेशानियों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाने लगा। दो हजार रुपये के नोट के बदले सोने चांदी की खरीद पर कमीशनखोरी शुरू हो गई। दुकानदारों ने अलग अलग दरें तय कर दी। इन स्थितियों से निपटने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने स्पष्ट किया है कि लोगों को बिल्कुल हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। बैंक नियमों के मुताबिक ही नोट बदले जा सकेंगे। अगर कोई पचास हजार रुपये से अधिक अपने खाते में जमा करा रहा है, तभी उससे पहचान संबंधी दस्तावेज मांगे जाएंगे। नोटों की कोई कमी नहीं है, वक्त भी पर्याप्त है। यह स्पष्टीकरण नोट बदलने की प्रक्रिया शुरू होने से एक दिन पहले उन्होंने दिया। जाहिर है, इससे लोगों के मन में बैठी शंकाओं का निराकरण हुआ है।
और इससे ठगी करने वालों पर लगाम लगेगी। वैसे भी सामान्य लोगों के पास दो हज़ार के नोट कम ही होंगे, इसलिए कि पिछले काफ़ी समय से मशीनों से दो हज़ार रुपये के नोट निकल ही नहीं रहे थे। बैंकों से भी कम ही नोट मिल पाते थे। बाजार में फुटकर की समस्या को देखते हुए बहुत सारे लोग दो हज़ार रुपये का नोट रखने से बचते थे। इसके बावजूद अगर कुछ लोगों ने बचत के उद्देश्य से दो हज़ार रुपये के नोट जमा कर रखे होंगे तो वे इतने नहीं होंगे कि उन्हें बदलवाने के लिए कई बार कतार में लगना पड़े। मुश्किलें उन लोगों के सामने खड़ी हो सकती हैं जिन्होंने काले धन के रूप में बड़ी मात्रा में नोट जमा कर रखे हैं। हालाँकि शक्तिकांत दास का कहना है कि वे आश्वस्त हैं कि दो हज़ार के सारे नोट रिजर्व बैंक में वापस आ जाएँगे। हालाँकि इस बात का उन्होंने कोई स्पष्ट उत्तर नहीं दिया कि इतने कम समय में नोट वापस लेने की ज़रूरत क्यों पड़ गई। शक्तिकांत दास का कहना है कि दो हज़ार रुपये के नोट इसलिए शुरू किए गए थे कि सात साल पहले की नोटबंदी के समय पैसे की किल्लत को दूर किया जा सके। वह ज़रूरत अब पूरी हो गई है। मगर यह हकीकत किसी से छिपी नहीं है कि दो हज़ार रुपये के नोट आने के साथ ही उनकी जमाखोरी काले धन के रूप में होनी शुरू हो गई थी। यही वजह है कि दो हज़ार रुपये के ज़्यादातर नोट बाजार से नदारद हो गए। इसलिए रिजर्व बैंक ने भी शुरुआती तर्क यही दिया था कि दो हज़ार रुपये के नोट बंद करने से काले धन पर चोट पहुंचेगी, मगर बदलने के लिए इतना लंबा वक्त मिलने से काले धन को सफ़ेद करने में भला क्या मुश्किल होगी। पिछली बार जब तत्काल प्रभाव से नोट चलन से बाहर कर दिए गए थे, तब भी काले धन को सफ़ेद करने में कोई मुश्किल नहीं आई थी, तो अब क्या मुश्किल होगी। रिजर्व बैंक के गवर्नर ने बेशक नोट बदलने में कोई दिक्कत न आने का भरोसा दिलाया है, पर सच्चाई यही है कि सामान्य लोगों और कारोबारियों के लिए यह काम उतना आसान है नहीं, क्योंकि बाजार में कई दुकानदारों ने दो हज़ार का नोट लेना बंद कर दिया है। स्टॉप। दोस्तों, इस dictation का पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर dictation अच्छा लगा, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.